हेलो दोस्तों, आज हम एक ऐसे शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं जिसने तीन महीने के अंदर अंदर और लेस देन तीन महीने कहूँगा मैं आ, मैं एक क्वार्टर लेके चलता हूँ हमेशा कि मेरे क्वार्टर में अच्छे खासे पैसे बन जाए। उस क्वार्टर में मेरे यहाँ पर पैसे लगभग डबल होते हुए नजर आए हैं और वो शेयर मैंने आपके साथ भी उसी लेवल पे यहाँ पर शेयर किया था जिस लेवल पे मैंने यहाँ पर बाई किया था। तो कौन सा वो शेयर है उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे, देखेंगे कि अभी और कितनी पोटेंशियल उसमें बची हुई है, क्या अभी लेना चाहिए, क्या बेच देना चाहिए, सारे क्वेश्चंस के आंसर हम यहाँ पर देखेंगे। बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को SBI, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और चीजों को सीखे। जितना चीजों को सीखेंगे पैसा अपने आप ऑटोमेटिकली अच्छा बनता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर वीडियोस है, वीडियोस जाके देखिए, सीखिए। एज वेल एज अगर सीखने स्टॉक मार्केट में सी, सीरियस है आप लोग और सीखना चाहते हैं तो यहाँ पर हमारा ये नंबर है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven. Contact करिए। Basics to advance technical research fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, किस तरीके से हम यहाँ पर काम करते हुए नजर आते हैं। बीस हजार रुपए का कोर्स है, एक बार कोर्स कंप्लीट किया पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। हमेशा आप मार्केट में आ, दूसरों से दो कदम आगे रहेंगे और किसी मार्केट में जाके काम करिएगा, पैसा बनेगा। WhatsApp group है, WhatsApp group में आप यहाँ पर ऐड हो सकते हैं, ठीक है, और बारह सौ रुपये पर मंथ देके यहाँ पर ऐड हो सकते हैं। और किसी का पोर्टफोलियो बड़ा है और साथ में काम करना चाहता है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करें, साथ में यहाँ पर काम करें, साथ में यहाँ पर चलते हुए नजर आएंगे। तीन लाख, पांच लाख, पचास लाख, एक करोड़, कम से कम इतना यहाँ पर पोर्टफोलियो होना चाहिए, चार पांच लाख रुपए का, ताकि हम यहाँ पर काम कर सकें। यहाँ पर कांटेक्ट करिएगा तो मैं यहाँ पर आपके साथ डिटेल्स यहाँ पर शेयर कर दूंगा। तो आगे बढ़ते हैं। तो जिस शेयर से रिलेटेड हम बातें कर रहे हैं कि जिसने पैसे को डबल कर दिया है, उसका नाम है Prakash Industries Ltd. आज इसने 52 वीक हाई 179 रुपीज का लगाया है। अब डबल का मतलब बिल्कुल डबल नहीं है, हमने ये शेयर 90 रुपीज के आसपास आपसे शेयर किया था। अगर वहां से आप देखेंगे तो लगभग लगभग डबल ही होता हुआ नजर आया, और आज नहीं हुआ कल जरूर डबल हो जाएगा। कंपनी की बात करें, देखिए हमारे चैनल का नाम ही है I am small cap investor. तो यहाँ पर आप देखिए इकतीस सौ छियासठ करोड़ रुपए की कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है, तेरह का पी है, इंडस्ट्री का पी आप दे, पी देखेंगे तो बीस का है, तो अभी भी सस्ता नजर आता है। आर ओ सी आर ओ ई खास नहीं है, तो लॉन्ग टर्म का विजन हमारा भी नहीं है। बीस परसेंट का डेट है। प्लेजिंग की बात करें बत्तीस परसेंट का कंपनी के ऊपर प्लेज भी है। एज वेल एज यहाँ पर देखिए डिविडेंड कंपनी ने अब देती नहीं है, अभी यहाँ पर कुछ खास डिविडेंड नहीं है। और बुक वैल्यू के आसपास शेयर चल रहा है, इंट्रिंसिक वैल्यू से ऊपर यहाँ पर अब शेयर चल रहा है। और अगर हम मैं आपको दिखाऊं तो प्रकाश इंडस्ट्री अगर आप यहाँ पर देखेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा सा मैं यहाँ पर आपका टाइम लूंगा तो आपको यहाँ पर पता चलेगा। एक मिनट यहाँ पर डाल देते हैं प्रकाश इंडस्ट्री।
ठीक है, तो यहाँ पर आप देखिएगा कि प्रकाश इंडस्ट्री से रिलेटेड देखिए एक महीने पहले भी बोला था कि च-, 4 वीक में 40% के रिटर्न मिल गए हैं, रिपीट स्टॉक 80% रिटर्न यहाँ पर अभी बाकी है। मैंने आपको बोला था प्रकाश इंडस्ट्री 2 महीने पहले 176% के रिटर्न की अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। और यहाँ पर आप अगर आप देखोगे प्रकाश इंडस्ट्री 2 महीनों में, तो 2 महीनों में ये शेयर ने एक ऐसी जंप लेता हुआ नजर आया है कि यहाँ पर इसी के आसपास 90 रुपीज के आसपास हमने ये शेयर को खरीदा था और अभी यहाँ पर ये शेयर डबल होता हुआ नजर आया है। तो ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, ठीक है, और अच्छा खासा यहाँ पर अगस्त में यहाँ पर पकड़ा था, 2 महीने 3 महीने मतलब एक क्वार्टर से पहले यहाँ पर आपको वो रिटर्न मिलते हुए नजर आया। कंपनी करती क्या है, क्या लेना चाहिए बेचना चाहिए, सब कुछ यहाँ पर आपको पता चल जाएगी। यहाँ पर देखिए कंपनी यहाँ पर engage in the business of manufacturing and sales of the steel product and generation of power as well as यहाँ देखिए जो टीएमटी बार होती है, एचपी, एचबी वायर्स होती है, फेरो एलॉयज वायर रॉड, रॉड्स होती है और स्पॉन्ज आयरन स्टील बायलेट्स, अलग अलग तरीके की जो प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है, क्लाइंट की यहाँ ये कंपनी बनाती हुई नजर आती है। यहाँ पर आप देखेंगे तो कंपनी का क्लाइंट कंसंट्रेशन की बात करें तो अच्छे खासे यहाँ पर कंपनी के क्लाइंट है और यहाँ पर आप देखिए सब कुछ अच्छा खासा यहाँ पर नजर आता है, ठीक है। लॉन्ग टर्म लीकेज, डीमर्जर डिटेल्स वगैरह यहाँ पर सब चीज़ दे रखी है यहाँ पर। और कंपनी ने यहाँ पर आप देखेंगे तो कुछ शेयर यहाँ पर प्लेस भी कर रखे हैं। यहाँ पर देखिए have plus 74% of the share as of September 2020 and compare to 55% in September. तो यहाँ पर 2020 में 55% शेयर प्लेस थे, 2022 में देखिए सितंबर में तो 74 और अभी सितंबर 2023 चलता हुआ नजर आ रहा है, अक्टूबर चल रहा है और वो प्लेजिंग होके यहाँ पर कितनी रह गई है 32%। तो यहाँ पर शेयर को छुड़ाए गए हैं। तो ये क्या है, पॉजिटिव चीजें यहाँ पर निकल के आई है। इसके अलावा यहाँ पर हम आप चीजें देखेंगे तो थोड़ा सा इनकी वेबसाइट पर विजिट कर लीजिए तो आपको यहाँ पर फायदा हो जाएगा। क्या फायदा हो जाएगा, आपको पता चल जाएगी कंपनी किस सेगमेंट में यहाँ पर काम करती है, क्या इनके प्रोडक्ट्स यहाँ पर है। यहाँ पर देखिए कभी ये शेयर 2005 में 18 रुपए पे था और 2007 में इसने 2007-8 में लगभग लगभग 300 रुपए के आसपास का लेवल टच किया था। और देखिए जैसे कि मैं बात कर रहा हूँ स्मॉल कैप, जो स्मॉल कैप की बात कर रहा हूँ, जब पैसे बनेंगे तो तीन-तीन महीने में जो डबल बन रहे होते हुए नजर आ रहे हैं ना पैसे, वो ही यहाँ पर शेयर आपको पता चलेगा 300 वाला स्टॉक केवल 30 रुपए का रह गया, ठीक है। तो इसलिए सही टाइम पे लेना और सही टाइम पे बेचना ये एक कला है, ये आपको आनी चाहिए। अगर ये आएगी तो आप पैसा कमाएंगे, नहीं आएगी तो याद रखिएगा आ, फिर पैसा जाता हुआ नजर आ सकता है। प्रकाश इंडस्ट्री का यहाँ पर बिजनेस देखिए, माइनिंग है, इन, आ, स्टील पावर से रिलेटेड कंपनी काम करती हुई नजर आती है, विंड पावर से रिलेटेड कंपनी काम करती हुई नजर आती है। जाके यहाँ पर देख लीजिए जो जितने भी ये प्रोडक्ट यहाँ पर है, ये प्रोडक्ट्स जो ये काम करते हुए नजर आते हैं वो ये कंपनी बनाती हुई नजर आती है।
अच्छा खासा बिजनेस है और इसलिए बिजनेस अच्छा खासा है क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखोगे कि भारत बहुत आगे बढ़ रहा है धीरे धीरे, इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर तैयार हो रहा है और ये जितने भी प्रोडक्ट्स है, ठीक है ना, वायर, रॉड्स, टीएमटी बार्स, ये सब चीज़ों का यूज होना ही होना है। एज वेल हम हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर आ जाते हैं कंपनी के नंबर्स पे। कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा प्रदर्शन कर रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी अच्छा ईयरली और क्वार्टरली बेस पे हाईएस्ट एवर सेल्स है। एज वेल एज यहाँ पर देखोगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट हाईएस्ट एवर है, मार्जिन यहाँ पर हाईएस्ट एवर दिखाई देता है ईयरली क्वार्टरली बेस पे। और यहाँ पर आप देखेंगे तो company highest ever net profit पे बैठी है और ईपीएस पे बैठी है। ये सारी चीजें कंपनी को अच्छा बना रही है। एज वेल एज यहाँ पर देखें अगले क्वार्टर के रिजल्ट भी शायद अच्छे आते हुए दिखाई दे सकते हैं। ईयरली बेस पे देखो तो ईयरली बेस पे कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा नजर आता है। आ, कंपनी ऐसा ऐसा तो कुछ आ, बेहतर काम करती हुई नजर नहीं आई कि कंपनी, बट यहाँ पर देखोगे तो कंपनी बेहतर इन द सेंस कोई एप्स यहाँ पर कि दस साल पहले यहाँ पर दस करोड़ कमाती थी, अभी यहाँ पर सौ करोड़ कमाती है, ऐसा नहीं। ओके, उसी रेंज में यहाँ पर पैसे कमाती हुई नजर आ रही है, बट कुछ चीजें हैं जो यहाँ पर चेंज होती हुई नजर आ रही है, तो ये चीजों को अच्छा बना रही है। रिजर्व्स की बात करें, रिजर्व सत्ताईस सौ करोड़ के आसपास के है, बोरोइंग भी है साथ में। यहाँ पर हम देखें तो कंपनी ने 172 करोड़ रुपीस मार्च 2023 में वर्किंग प्रोग्रेस में लगा रखे हैं। इसका मतलब क्या है कि कंपनी यहाँ यहाँ पर नेट प्रॉफिट दोबारा बढ़ेगा, ठीक है, यहाँ पर प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आएगा, सेल्स बढ़ती हुई नजर आती हुई दिखाई दे सकती है। कैश की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए कैश है कंपनी का 300 करोड़ के आसपास का और यहाँ पर पॉजिटिव कैश फ्लो यहाँ पर नजर आता है। और यहाँ पर आप देखोगे कुछ और चीजें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई है, ठीक है ना, और यहाँ पर अच्छी खासी होल्डिंग बढ़ी है, 40% से यहाँ पर 44% हो गए। एफ I की होल्डिंग की बात करें तो इस पर्टिकुलर क्वार्टर में देखिए सितंबर का है, यहाँ पर 3% से 6% हो गए हैं, ठीक है। और एक एक बात करें आठ नौ दस महीने पहले यहाँ पर केवल दो परसेंट के आसपास थे। डी I है नहीं, पब्लिक की बात करें पब्लिक से शेयर जाते हुए नजर आ रहे हैं और पब्लिक में भी कुछ लोगों ने यहाँ पर हिस्सेदारी ली है और मुकुल महावीर अग्रवाल सर ने भी 1.14% की और डॉली खन्ना ने भी 1% की हिस्सेदारी यहाँ पर लेते हुए नजर आए हैं। तो इतने बड़े-बड़े लोग यहाँ पर इस पर्टिकुलर क्वार्टर में हिस्सेदारी बढ़ाते हुए नजर आए हैं। देखिए ये क्या होता है, एक परसेंट होता है तब जाके यहाँ पर पब्लिक में आता है, तो ये धीरे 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 यहाँ पर शेयर खरीदते रहते हैं, एक साथ नहीं खरीदते और एक साथ ही इनका नाम आ जाता है। जब नाम आ जाता है तो शेयर फिर यहाँ पर पंप होना शुरू हो जाता है। बट अगर आप देखोगे आप सोचोगे कि अभी इस क्वार्टर में लिया है, बट इस क्वार्टर में नहीं, वो शायद आप ये साठ सत्तर रुपए के भाव पे या और भी नीचे के भाव पे ये शेयर को लेके रखे होंगे। इस चीज को भी आपको यहाँ पर देखना है। और यहाँ पर देखिए कभी भी यहाँ पर बाइंग हो सकती है, कभी भी सेल हो सकती है, तो इन बड़े लोगों ने लिया है, आप भी लो, ऐसा कुछ नहीं है, इस चीज़ को याद रखिएगा। Prakash Industries जैसी ये न्यूज़ आई, ओके, हम हम लोग तो पहले से ही लेके बैठे हुए थे और यहाँ पर आप देखोगे तो इसमें इस न्यूज़ ने कि यहाँ पर एफ ने बढ़ाई है और यहाँ पर बड़े-बड़े लोगों ने यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई है। इस चीज़ से क्या हुआ, इस शेयर में एक पंप आया और आप देख पा रहे हो कि 2-3 दिन में ये शेयर अच्छा खासा भागता हुआ नजर आता हुआ दिखाई दिया है। अब बात करते हैं यहाँ पर और चीजों की कि चार्ट क्या कहता हुआ नजर आ रहा है और भागता हुआ नजर आएगा या गिरता हुआ। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को SCBRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन हम देते नहीं है, अपना प्यार बरसाइएगा चैनल पे ताकि हम इस तरीके के वीडियोस आपके सामने ऐसे शेयर और जल्द ज़्यादा आपके साथ पेश कर सके। और भी शेयर है जो इस तरीके के शेयर है जो यहाँ पर भागते हुए नजर आ सकते हैं, वो हमारे पास है। इन नंबरों पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, बेसिक्स टू एडवांस कोर्स कर सकते हैं, WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं और पोर्टफोलियो बड़ा है, साथ में काम करना चाहते हैं, अच्छे खासे रिटर्न बनाना चाहते हैं तो हमसे यहाँ पर इन्हीं नंबरों पे कॉल, मैसेज, व्हाट्सएप के थ्रू यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर चार्ट की बात करें तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि लगभग लगभग 95% के आसपास के रिटर्न ओके यहाँ पर बनते हुए नजर आ चुके हैं। ठीक है, 95 ही क्या, मैं आपको 100% ही कहूँगा। और यहाँ पर आप देखिए कल के दिन में मुझे दोबारा एक 190 का लेवल यहाँ पर टच होता हुआ नजर आ रहा है। 190 का लेवल टच होने के बाद शायद थोड़ी बहुत गिरावट हो, कुछ कंसोलिडेशन हो, जैसे कंसोलिडेशन इस एरिया में बहुत ज़्यादा हुआ था और फिर शेयर भागता हुआ नजर आए, या फिर यहाँ से थोड़ा सा गिर के ये शेयर 150 के आसपास भी मिल सकता है। मिलता है तो इससे बेटर अपॉर्चुनिटी कोई नहीं है। और जैसे ये शेयर 190 का वन का लेवल निकालेगी, सीधे यहाँ पर 236 और यहाँ पर 278 का लेवल यहाँ पर दिखाई देता है, जो कि यहाँ पर हम बात करें लगभग लगभग अभी भी 60% की अपसाइड दिखाई दे, देती है। और ये ही इसका ऑल टाइम हाई भी है। यहाँ पर आप जाओगे तो आपको पता चलेगा ऑल टाइम हाई भी इस पर्टिकुलर शेयर का टू सेवेंटी, टू एटी के आसपास का है। और एक बार इस लेवल को इस पर्टिकुलर शेयर ने निकाला, ठीक है ना, तो यहाँ पर चीजें रुकने नहीं वाली। क्यों? क्योंकि यहाँ से और यहाँ पर एक तेजी होती हुई नजर आएगी, जो कि यहाँ पर 364 और यहाँ पर बात करूं तो और ज्यादा ऊपर ये शेयर लगभग लगभग छह सौ रुपये, पाँच सौ से छह सौ रुपये तक ये शेयर यहाँ पर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ह्यूज अपसाइड है, ह्यूज यहाँ पर पोटेंशियल है, बट साथ में यहाँ पर जैसे जैसे शेयर ऊपर जा रहा है रिस्क भी उतनी ही बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो अपने हिसाब से ओके ध्यान से आपको यहाँ पर काम करना है, किसी के कहने पर यहाँ पर शेयर को लेना नहीं है, ना मेरे कहने पर, ना आ, किसी के कहने पर, ना बेचकर। और या जिसके पास है एक स्टॉप लॉस लगा लीजिए, जिसका नजरिया बड़ा है वो यहाँ पर होल्ड करके रखिए, जिसका नजरिया है कि उन्हें अच्छे खासे रिटर्न मिल चुके हैं वो यहाँ पर थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो हर किसी के लिए अपना एक अलग नजरिया होता है। मैं क्या करूँगा मुझे भी नहीं पता, जब कल यहाँ पर आएगा, कल देखेंगे, परसों देखेंगे, उसके हिसाब से मैं अपनी स्ट्रेटेजी बनाता हूँ। हाँ ओके, अभी क्या स्ट्रेटेजी है, अभी तो स्ट्रेटेजी है कि शायद हमें अच्छे खासे रिटर्न और मिल सकते हैं, तो तब तक होल्ड है। जब हमें लगेगा कि यहाँ पर चीज़ें हमारे अकॉर्डिंग अब नहीं चलेगी तो वहां पर हम सेल करते हुए नजर आएंगे। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीज़ों को सीखे ओके, और जितना हो सके प्यार बरसाइए, इन नंबरों पे कांटेक्ट करिए। Thank you so much, God bless.